तो उसे ही थोड़ा सा अलग आकार में है, लेकिन इसे ही तो हो सकता है उनके द्वारा भी यहाँ बनाया गया होगा। जो कहानी हम लोग सुने हैं तो शायद तक वैसा भी हो सकता है। अलग अलग मूर्तियां हैं जो कि संग्रहालय में रखे हुए हैं। अगर आप लोग आते हैं, एक कामुक मूर्तियां भी आपको देखने के लिए मिलेगा। अलग अलग नृत्य तो काफ़ी चौड़ी है। वैसे भी छत्तीसगढ़ का सबसे बड़ा नदी है महानदी। नमस्कार, जय जोहार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का हमारे आज के इस वीडियो में। कैसे हैं आप लोग दोस्तों? उम्मीद है आप लोग बहुत ही अच्छे होंगे। और आज की इस वीडियो पर मैं आप लोगों को balodabazar में स्थित महानदी के किनारे में स्थित narayanpur गांव लेकर जाने वाला हूं। वहां पर एक अत्यंत प्राचीन मंदिर है। बताया जाता है उस मंदिर में भाई बहनों का जाना मना है। तो उस मंदिर में आप लोगों को मैं लेकर जाने वाला हूँ दोस्तों। अत्यंत प्राचीन मंदिर है, महानदी के तट पर स्थित है। और क्या क्या आप लोगों को देखने के लिए मिलेगा मैं वहीं चलकर बताऊंगा आप लोगों को। चलिए चलते हैं, वीडियो आप लोग पूरा देखिएगा। narayanpur जाने के लिए कुछ इस तरह से रोड आपको देखने के लिए मिलेगा। रोड के किनारे में दोस्तों परसे का फूल लगा हुआ है, जिसे पलाश का फूल भी कहा जाता है। अगर आप लोग छत्तीसगढ़ के होंगे तो आपको परसा का पेड़ पता ही होगा। और रोड काफ़ी अच्छा है, कसडोल ब्लॉक में narayanpur गांव आता है। चलते हैं, आप लोगों को दिखलाते हैं कि किस तरह से प्राचीन मंदिर वो उस जगह में स्थित है। अगल बगल खेत अभी सूखे हैं दोस्तों, क्योंकि गर्मी का समय आ चुका है, फागुन का अभी समय चल रहा है। कुछ हरे भरे सामने में दिखाई दे रहे हैं, वहाँ पर गर्मी फसल लगा हुआ है। रोड का कंडीशन अच्छा है, आप लोग आराम से narayanpur गांव तक पहुंच सकते हैं। परसे का फूल आप लोग देख सकते हैं, ज़मीन में भी गिरा हुआ है, देखने में काफ़ी अच्छा लग रहा है। चलते हैं, दिखलाते हैं। वैसे तो थोड़ा सा सूखा सूखा ही लग रहा है, लेकिन चलते हैं, दिखलाते हैं किस तरह से महानदी के तट पर वह प्राचीन जगह स्थित है, प्राचीन मंदिर स्थित है। ये देखिएगा, धान की फसल यहाँ पर लगी हुई है। मंदिर के पास हम लोग पहुँच चुके हैं दोस्तों। सामने आप देखिएगा तो shiv mandir narayanpur यहाँ पर लिखी हुई है। ये है गेट यहाँ अंदर जाने का, और सामने आप लोग मंदिर देख रहे होंगे। देखने से तो अत्यंत प्राचीन मंदिर लग रही है। तो चलते हैं, यहाँ पे है, ये देखिएगा छोटा सा गेट है अंदर जाने के लिए, बड़ा वाला गेट में ताला लगा हुआ है तो लगा देते हैं। और कुछ इस तरह से है दोस्तों देखने में। सामने में यहाँ पर देखिएगा संरक्षित स्मारक यहाँ पर लिखी हुई है और कुछ यहाँ पे जानकारियाँ हैं संरक्षित संरक्षित स्मारक से जो नियम कायदा होती है। सामने आप देखेंगे तो नीचे आप देख सकते हैं पत्थर वगैरह नीचे में लगा हुआ है, बाउंड्री वाल है चारों तरफ, इसे संरक्षित करके रखा गया है दोस्तों। संरक्षित स्मारक है ये। सामने आप देखेंगे पत्थर से निर्मित अत्यंत प्राचीन मंदिर आपको देखने के लिए यहाँ पर मिलने वाली है। तो चलते हैं, पास चलकर आप लोगों को दिखलाते हैं क्या क्या आप लोगों को देखने के लिए मिलेगा, उसे भी आप लोगों को मैं बताने का प्रयास करूंगा, दिखलाने का प्रयास करूंगा।
वीडियो में आगे बढ़ने से पहले बता दूं, इस जगह से जुड़ी हुई एक किंवदंती कहानियां प्रचलित हैं, सुनने के लिए मिलता है। बताया जाता है नारायण नाम का एक शिल्पकार हुआ करता था, जो इस मंदिर में देवी देवताओं के साथ साथ कामुक मूर्तियों का निर्माण भी किया करता था। मंदिर छह मासी रात में बनी हुई है दोस्तों। ऐसे में शिल्पकार यहीं पर रहकर मूर्तियों का निर्माण करता, कामुक मूर्तियों का निर्माण करता और रात में उनकी पत्नी उनके लिए खाना लेकर आया करती थी। बताया जाता है रात में जब निवस्त्र होकर कामुक मूर्तियों का जब शिल्प का निर्माण करता था तो उनकी पत्नी खाना लेकर आती थी, परंतु एक दिन ऐसा नहीं हुआ। शिल्पकार हर दिन की तरह इस दिन भी निवस्त्र होकर कामुक मूर्तियों का निर्माण कर रहा था, तब उनकी पत्नी की जगह उनकी बहन खाना लेकर आ गई और नारायण शिल्पी को निवस्त्र होकर कामुक मूर्तियों का निर्माण करते हुए देख ली। बताया जाता है उसके बाद शिल्पी नारायण को यह सब अच्छा नहीं लगा, उनको शर्मिंदगी महसूस होने लगी। अत्यंत शर्मिंदगी महसूस होने के कारण वह इसी मंदिर के ऊपरी शिखर में चढ़कर नीचे कूदकर अपनी जान दे दिया। इसके बाद से ही यहाँ पर भाई बहनों का आना मना है, ऐसे भी बताया जाता है। भाई बहनों का एक साथ इस मंदिर में नहीं आने के को दूसरा रीज़न और हो सकता है दोस्तों। इस मंदिर के बाहरी दीवारों पर कामुक क्रीड़ा करते हुए चित्रों का अंकन किया गया है, मूर्ति बनाया गया है। सबसे पहले तो आप लोग सूचना पटल देखिए, जहां पर इनके बारे में जानकारी दी हुई है। ये देख सकते हैं भारतीय पुरातत्व सर्वेक्षण और महादेव मंदिर के साथ बैरागी मठ और मंडप। तो सूचना पटल है दोस्तों, वीडियो स्टॉप करके आप लोग पढ़ लीजिएगा। लगभग ग्यारहवीं बारहवीं शताब्दी का ये देखिएगा। अत्यंत प्राचीन मंदिर आपको देखने के लिए इस जगह में narayanpur गांव में देखने के लिए मिलेगा। और यह मंदिर लगभग ग्यारहवीं बारहवीं शताब्दी का है, ऐसा बताया जाता है, सूचना पटल में भी लिखा हुआ है। बनावट आप लोग देखिएगा, पत्थरों से यह मंदिर निर्मित है, ये पूरा देखिएगा। ऊपरी हिस्सा भी आप लोगों को मैं दिखला दूं, ये देख सकते हैं आप लोग। और इस मंदिर की खासियत आप लोग देखिए, बाहरी दीवारों में चित्रण किया गया है, पत्थरों में मूर्तियां उकेरी गई है। सीढ़ियां आप लोग देख सकते हैं कि किस तरह से सीढ़ियां हैं, यहाँ पर पत्थरों से ही सभी सीढ़ियां बनी हुई है। बनावट यहाँ का देखते ही बनता है, ये देख सकते हैं आप लोग, पत्थरों से बना हुआ है दोस्तों। लगभग ग्यारहवीं शताब्दी का यह बना हुआ है। इस तरफ भी आप लोग देखेंगे तो गार्डन है और गार्डन में ही यह मूर्ति स्थित है, मूर्ति सॉरी यह मंदिर स्थित है। और बनावट आप लोग देख सकते हैं कुछ इस तरह से है। बाहरी बनावट आप देखिए, पूरा दीवारों पर इसी तरह से कामुक मूर्तियां हैं, अलग-अलग नृत्य करते हुए नर्तकियों की यहाँ पर मूर्तियां हैं। कामुक मूर्तियां आपको देखने के लिए मिलेगा, घोड़े हाथी की मूर्ति है, देवी देवताओं की मूर्ति है।
ये आप देख सकते हैं, नीचे आप देखिए, ये देखिए देवी देवताओं की अलग अलग मूर्तियां भी आपको देखने के लिए इसी जगह में मिलने वाली हैं। इस साइड भी आप देख सकते हैं, ये देखिएगा ऊपरी हिस्सा भी आप लोग देख सकते हैं दोस्तों। और कुछ लोग बोलते हैं कि ऊपरी हिस्सा देखिए इसी जगह से जो है शिल्पी कूदा था नीचे, तो कुछ इस तरह से देखिए घोड़े हाथी का चित्र है। ये देखिए कामुक मूर्तियां भी आपको देखने के लिए मिलेगा, अलग अलग नृत्य करते हुए नर्तकी भी देखने के लिए मिलेगा। बाहरी बनावट ना देखते ही बनता है। ऊपरी हिस्सा आप देख सकते हैं और इसी तरह का ये देखिए अलग अलग चित्र आपको देखने के लिए मिलेगा। कवर्धा में भी कुछ इसी तरह से मंदिर है। पीछे का हिस्सा भी आप लोग देखिए, ये देख सकते हैं, पीछे से भी आप लोग देख लीजिए दोस्तों। ये देखिए ऊपरी हिस्सा आप देख सकते हैं, पूरा सजावट है, काफ़ी सुंदर मूर्ति यहाँ पर अंदर बाहर में आपको देखने के लिए मिलेगा दीवारों पर। ये देखिएगा भगवान विष्णु का बारह अवतार है यहाँ पर अंकित किया हुआ है। हालांकि बहुत सी मूर्तियों का फेस वगैरह या फिर उनके अलग अलग अंग जो है कि टूट चुके हैं, खंडित हो चुके हैं। ये पानी निकासी के लिए इसे बनाए रहे होंगे, क्योंकि अंदर में शिवलिंग विराजमान है, तो ये जाहिर सी बात है कि जलहरी से यहाँ पानी निकलने के लिए बनाए होंगे। सामने में एक और मंदिर है दोस्तों, इस मंदिर को भी आप लोग देख लीजिए। इनके बाहर में भी चौखट में दोनों तरफ मूर्तियाँ उकेरी गई है। ऊपरी हिस्सा आप लोग देख सकते हैं, ये देखिएगा शिखर आप लोग देखिए। और मंदिर में तो अंदर में मूर्तियाँ वगैरह तो नहीं है। चलिए अंदर चलते हैं और आप लोगों को दिखलाते हैं। कामुक मूर्तियाँ इस मंदिर के बाहरी दीवारों पे होने के कारण भाई बहनों का आना मना होगा, ऐसा भी मेरा मानना है दोस्तों। कहानियों में कितनी सच्चाई है वो तो मैं नहीं बता सकता, लेकिन सामने आप लोग देखिए मंदिर का बनावट आपको यूनिक लगेगा, हटके लगेगा। मंडप रूपी यहाँ पर देखिए पिल्लर है, चारों तरफ पिल्लर से यहाँ मंदिर टिका हुआ है। और इस तरफ भी देखिए पूरा पत्थरों से निर्मित है। सामने आप चौखट देखिए, अगल बगल में काफ़ी सुंदर कलाकृति की हुई है। दीवारों को आप लोग देखिए, मंदिर के दीवार में किस तरह से पत्थरों में मूर्तियाँ उकेरी गई हैं, इस तरफ भी आप देख सकते हैं। तो यहाँ का बनावट देखते ही बनता है दोस्तों। ये ऊपरी हिस्सा देख सकते हैं, चौखट का चारों तरफ आप लोग देखिए, ये देखिएगा बनावट अपने आप में एक अद्भुत है। अंदर भी आप लोगों को मैं दिखलाने का प्रयास करता अंदर चलकर, लेकिन ताला लगा हुआ है तो अंदर आप लोगों को नहीं दिखला सकता हूँ दोस्तों। फिलहाल आप लोगों को थोड़ा सा दिखला देता हूँ कि क्या है अंदर में। ये देखिएगा, तो उसे ही थोड़ा सा अलग आकार में है, लेकिन इसे ही शिवलिंग बोला जाता है।
मंदिर के पास में ही एक संग्रहालय है और इस संग्रहालय में आपको टूटी फूटी मूर्तियाँ और उनके अवशेष देखने के लिए मिलेंगे। ये देखिएगा, टूटी फूटी मूर्तियाँ हैं दोस्तों और अवशेष हैं। शिल्पकार यहाँ पर हुआ करता था तो हो सकता है उनके द्वारा भी यहाँ बनाया गया होगा। जो कहानी हम लोग सुने हैं तो शायद तक वैसा भी हो सकता है। हालांकि कहानी की मैं दावा नहीं करता, लेकिन इस साइड आप देखिएगा तो और अलग-अलग मूर्तियाँ जो कि खंडित अवस्था में है, ये देखिएगा। सामने गणेश जी की मूर्ति है, अलग-अलग मूर्तियाँ हैं जो कि खंडित अवस्था में है, इस, इस जगह में रखे हुए हैं दोस्तों। और ये देखिएगा, ये देख सकते हैं, ये भी शिल्पकार वगैरह की मूर्ति है, ऐसा भी बता रहे थे इसे भी। तो कुछ इस तरह से आपको इस जगह में देखने के लिए मिलेगा दोस्तों। अलग-अलग खंडित मूर्तियां हैं, आप आते हैं तो यहाँ पर देख सकते हैं। मूर्तियाँ आप देख सकते हैं कुछ इस तरह से सभी पत्थरों में बना हुआ है। इस तरफ भी आप देखेंगे तो अलग-अलग मूर्तियाँ हैं, देवी देवताओं की मूर्तियाँ हैं, बहुत सी मूर्तियाँ। इस तरफ आप देखेंगे तो खंडित हो चुकी हैं। तो अलग-अलग मूर्तियाँ हैं दोस्तों जो कि खंडित हो चुकी है। इस तरफ भी आप देखेंगे तो एक बड़ा सा मूर्ति आपको दिखेगा जो कि नृत्य करते हुए दिखलाई दे रहा है। तो अलग-अलग मूर्तियाँ हैं जो कि संग्रहालय में रखे हुए हैं। अगर आप लोग आते हैं, ये देखिएगा एक बड़ा सा मूर्ति है जो कि पत्थर में बना हुआ है। तो कुछ इस तरह से है। नीचे भी आप देखेंगे तो जलहरी है, यहाँ पर शिवलिंग के लिए ही जलहरी बनाए रहे होंगे, इसे भी जलहरी के लिए बनाए रहे होंगे, तो आपको देखने के लिए मिलेगा। इस तरफ मंदिर है और मंदिर के पीछे में ही ना महानदी बहती है, ये आप देखिएगा तो ये महानदी है दोस्तों। यहाँ पर आप देखेंगे तो काफ़ी चौड़ी है। वैसे भी छत्तीसगढ़ का सबसे बड़ा नदी है महानदी। आ, ये आप देख सकते हैं। इस साइड ना कुछ खेती वगैरह करते हैं दोस्तों, रेत में कलिंदर वगैरह ककड़ी वगैरह की खेती यहाँ पर की जाती है। तो इस साइड आप देखेंगे तो लोग आपको दिख रहे होंगे, लोग बाग दिख रहे होंगे, हरा हरा आप लोगों को दिख रहा होगा, खेती किया जाता है क्योंकि रेतीला है और रेतीले में ना ककड़ी और कलिंदर का खेती किया जाता है। पानी आप देखेंगे तो पानी हालांकि अभी कम आप लोगों को देखने के लिए मिलेगा। तो कुछ इस तरह से है। जस्ट यहाँ पे मंदिर है, आप लोगों को मंदिर दिखाया, मंदिर के पीछे में ही यह नदी स्थित है। जिस समय बरसात का समय होता है उस समय यह न, यहाँ का नज़ारा देखने लायक होता है। काफ़ी ज़्यादा पानी भरा होता है दोस्तों, काफ़ी विकराल रूप होता है महानदी का। तो कुछ इस तरह से है। मैं सोचा कि मंदिर आप लोगों को दिखला ही रहा हूँ तो एक बार पीछे चलकर आप लोगों को नदी भी दिखला दूँ। तो ये आप देख सकते हैं, ये देखिएगा उस साइड लोग जो है ना पानी को क्रॉस करके वहाँ तक जा रहे हैं, वो देखिएगा आप लोगों को हल्का हल्का दिखलाई भी दे रहा होगा। काफ़ी दूर है ना इसलिए उतना क्लियर आप लोगों को नहीं दिखलाई दे रहा होगा। तो खेती वगैरह इस साइड पूरा किया है दोस्तों। इस साइड कलिंदर वगैरह का, ककड़ी वगैरह का खेती यहाँ पर करते हैं। तो कुछ इस तरह से नज़ारा है। उम्मीद है दोस्तों आज का हमारा यह वीडियो आप लोगों को पसंद आया होगा। वीडियो पसंद आया होगा वीडियो को लाइक करिएगा। अगर आप लोग हमारे चैनल पे नए होंगे दोस्तों चैनल सब्सक्राइब जरूर कर लीजिएगा। फिर मिलते हैं किसी और वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत, जय छत्तीसगढ़।